Hello guys, welcome back to my channel Shri Agri classes and myself Abhishek Maurya. और आज की वीडियो में आप लोगों को मैं यहाँ पर जो Curriculum Vitae होता है आप लोगों का, ये मैं आप लोगों को प्रिपेयर करने के मतलब कि जो है एक फॉर्मेट बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को प्रिपेयर करना है। और मैंने आप लोगों को इससे पहले इस चीज़ के बारे में पढ़ाया भी था, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ से अगर आप लोगों को आ गया क्वेश्चन की write own your own curriculum vitae, तो आप लोग अपना भी बना सकते हैं या किसी दूसरे का लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने फिल नहीं किया है, बट यहाँ पर मैंने फॉर्मेट लगा दिया है कि आप लोग जो है इस फॉर्मेट पे अपना जो Curriculum Vitae होगा उसको तैयार करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे कि आप लोग बता दें कि यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले आप लोग सेंटर हेडिंग डाल देंगे Curriculum Vitae, और इसके बाद देखिएगा यहाँ पर आप लोगों का सबसे पहले नेम रहेगा, ठीक है। इसके बाद फादर्स नेम रहेगा, इसके बाद आपकी एज क्या है, ईयर मंथ्स आप बताएंगे, सेक्स क्या है आप लोगों का, ठीक है ना, मेल हैं कि फीमेल हैं। इसके बाद मैरिटल स्टेटस क्या है, मतलब आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं, आप इसके बारे में बताएंगे। इसके बाद आपका जो एड्रेस है, आप एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस, मतलब कि आप लोग अपना एड्रेस बता देंगे, ठीक है। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर आपका पिन होता है, आप सभी लोग जानते हैं पिन कोड जो होता है आप उसको लिख देंगे यहाँ पर। इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, ठीक है। जैसे यहाँ पर कि आप लोगों के पास काफ़ी सारी अगर डिग्री हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा जैसे कि डिग्री आप लोगों का उसको नाम हो जाएगा और किस यूनिवर्सिटी से किए हैं और किस ईयर में पास किए हैं आप लोग, और इसके बाद क्लास क्या है, उसका ग्रेड क्या है, सब्जेक्ट कौन सी स्टडी किए हैं, और कुछ अदर इन्फॉर्मेशन अगर हैं तो आप लोग उनको लिख सकते हैं। जैसे आप लोगों ने दो डिग्री ली हैं तो आप लोग दो डिग्री के बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं, तीन डिग्री के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद जैसे आप लोगों का वर्क एक्सपीरियंस क्या है, है ना, अगर आप लोगों ने वर्क मतलब कहीं भी वर्क किया है, एक्सपीरियंस है, तो आप लोग वर्क एक्सपीरियंस लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप लोग अपना वर्क एक्सपीरियंस, यहाँ पर ड्यूरेशन वगैरह और इसके बाद सारी चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर अपना सिग्नेचर और इसके बाद जैसे डेट आप लोग लिख देंगे, इसके बाद प्लेस लिख देंगे, और इस प्रकार से आप लोगों का ये Curriculum Vitae कंप्लीट हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। ओके, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।